बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही डिलीशियस cake की रेसिपी, जिसे हम बनाएंगे सिंपल किचन के INGREDIENTS के साथ, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो आज की रेसिपी है marble cake की, जिसे आप बआसानी घर में बना सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को। इस cake को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आठ इंच का मोल्ड ले लिया है, आप कोई भी मोल्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इस मोल्ड को हम ग्रीस कर लेंगे बटर के साथ। तो मेल्टेड बटर है हमारे पास, जिसको हम ब्रश की मदद से अच्छी तरीके से ग्रीस कर लेंगे चारों तरफ से। तो इससे ये होगा कि बहुत ही खूबसूरत से कलर में हमारा cake बेक होता हुआ आएगा। अब जब मैंने बटर लगा लिया इसके ऊपर, तो मैं इसके ऊपर फ्लावर डस्ट करी हूँ ताकि ये हमारा cake आसानी से डिमोल्ड हो सके। मैदा डाल लेने के बाद मैंने एक्सेस मैदे को निकाल लिया है, इसको साइड में कर देते हैं। मोल्ड तैयार है हमारा। नेक्स्ट स्टेप में एक बोल ले लेंगे जिसमें हम सारे ड्राई INGREDIENTS को इकट्ठा कर लेंगे। तो यहाँ पे दो कप मैदा ले लेंगे, जिसको मैंने मेजरिंग कप से नाप के लिया है लेवल करते हुए। तो दो कप मैदा आपने लेवल करते हुए लेना है। तो ये एक मैंने डाल दिया है और ये दूसरा चला गया है इसके अंदर। अब साथ ही हम इसके अंदर डाल देंगे कॉर्न स्टार्च, जो कि टू टेबल स्पून मैं लेवल करके ले रही हूँ, ये मैं डाल रही हूँ। तो इससे बहुत ही अच्छा cake बनेगा। अब साथ ही हम शामिल इसमें कर देंगे नमक, जो कि जाएगा वन फोर टी स्पून। साथ ही इसके अंदर शामिल कर देंगे वन टीस्पून बेकिंग पाउडर, ये भी मैंने लेवल करके डाला है मेजरिंग स्पून से नाप के। तो ये थे कुछ हमारे ड्राई INGREDIENTS। अब इन तमाम ड्राई INGREDIENTS को हम दो से तीन दफ़ा छान के अलग कर देंगे, साइड में कर देंगे। अब आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे खुला बोल ले लेंगे, जिसमें हम डालेंगे चार अदद रूम टेम्परेचर मीडियम साइज़ के अंडे। तो cake बनाने के लिए रूम टेम्परेचर अंडों का होना ज़रूरी है, फ्रिज के अंडे इस्तेमाल नहीं किए जाते हैं। तो यहाँ पे चार अंडों को क्रैक करके मैंने डाल दिया है। अब बीटर की मदद से मीडियम स्पीड पे हम इसको एक से दो मिनट के लिए बीट करेंगे। अब अंडों को मैंने एक से डेढ़ मिनट के लिए बीट कर लिया है। तो इसमें हम शामिल कर देंगे चीनी, जो कि जाएगी पूरी एक कप। मेजरिंग कप से नाप के मैं शामिल कर रही हूँ, जो कि लेवल करके मैंने ली है। इसको डाल के अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसको बीट करेंगे इतना जब तक ये स्लाइटली पेल कलर में नहीं आ जाता। तो देखिए बिल्कुल फोमी टेक्सचर में हमारा ये अंडे और चीनी का मिक्सचर आ चुका है। अब हम डालेंगे इसमें तेल, जो कि जाएगा थ्री फोर कप। थ्री फोर कप का मतलब होता है एक कप से थोड़ा सा कम, मतलब वन फोर्थ कप आप इसमें से एक कप में से तेल निकाल दें तो थ्री फोर कप बन जाएगा। इसको डाल के मिक्स करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें तेल ऐड करते जा रहे हैं और बीटर को मुसलसल चलाते जा रहे हैं। तो तीन हिस्सों में मैंने तेल को शामिल कर दिया है। इसको डाल के मैंने अच्छे से बीट कर लिया है। और अब हम डालेंगे इसमें दूध, जो कि जाएगा एक कप। ये बिल्कुल हल्का नीम गुनगुना दूध मैं शामिल कर रही हूँ, पूरा एक कप। इसको भी डाल के मिक्स कर लेंगे हम। तो मिक्स कर लेने के बाद अब हम डालेंगे इसमें ये ड्राई INGREDIENTS। तो थोड़ा-थोड़ा करके हम इस फ्लावर मिक्सचर को डालेंगे, बिल्कुल हल्की स्पीड रखेंगे और इसको हम इस तरह से चलाएंगे। तो ये एक रेसिपी ऐसी है जो कि बिगनर्स के लिए है, जिनको cake बनाना नहीं आता है तो वो आसानी से बना सकते हैं।
जी, दो बैचेस को मैंने शामिल कर दिया था। अब मैं ये थर्ड बैच इसमें शामिल करी हूँ ड्राई INGREDIENTS का। अब हम बिल्कुल हल्की स्पीड करते हुए इसको मिक्स करेंगे। तो एक ही एंगल से देखें मैं इसको मिक्स कर रही हूँ ताकि इसके अंदर एयर ट्रैप हो सके। अब इस cake के मिक्सर में हम शामिल कर देंगे वनीला एसेंस जो कि जाएगा वन टीस्पून, और शामिल कर देंगे हम इसके अंदर लेमन जूस जो कि जाएगा वन टीस्पून ही। लेमन जूस डालने से ये बहुत ही फ्लफ़ी और सॉफ्ट बनेगा cake. सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं हल्का सा। और अब हम स्पैचुला की मदद से चारों तरफ से इसको स्क्रेप करेंगे और ये देखें हमारा मिक्सचर बनके तैयार है। अब इस मिक्सचर के अंदर से हमने दो तरह के फ्लेवर देने हैं। तो एक फ्लेवर मैं चॉकलेट का दे रही हूँ और एक फ्लेवर हमारा वनीला ही रहेगा। तो एक बोल ले लिया है जिसके अंदर से तकरीबन एक कप के करीब इस मिक्सचर को निकाल लेंगे। अब वनीला फ्लेवर के अंदर हम चॉकलेट फ्लेवर देने लगे हैं। तो यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप ले ली थी चॉकलेट चिप्स, जो कि डार्क चॉकलेट चिप्स थी, जिसको मैंने माइक्रोवेव में मेल्ट कर लिया है और ये मैं शामिल करी हूँ इसके अंदर। आपके पास चॉकलेट मौजूद ना हो तो आप ले लीजिएगा कोको पाउडर तकरीबन वन टेबल स्पून, उसके अंदर आप तकरीबन वन फोर्थ कप दूध डालिएगा और इस मिक्सचर के साथ मेल्ट करके आप इसमें शामिल कर दीजिएगा। तो यहाँ पे ये मिक्सचर हमारा रेडी हो गया है, मिक्स कर लिया है मैंने। अब यहाँ पे ये जो मोल्ड को मैंने तैयार किया था इसके ऊपर सबसे पहले तो हम ये वनीला वाला फ्लेवर डालेंगे। तो आधा मिक्सचर इस तरह से पोर कर देंगे हम और इसके बाद हम डाल देंगे इसके ऊपर चॉकलेट वाला फ्लेवर। तो पहली लेयर मैंने वनीला की डाल दी है। अब सेकंड लेयर हम लगा देंगे इसमें चॉकलेट फ्लेवर की। तो इस तरह से डाल देंगे इसके ऊपर और रफली हमने इसके ऊपर इस मिक्सचर को पोर कर दिया है। चॉकलेट की मिक्सचर को डाल देने के बाद हम इसके ऊपर डाल देंगे वनीला का ये फ्लेवर और इसको हम इसके साथ कवर कर देंगे। तो बस इसको आपने बिल्कुल भी हिलाना नहीं है, इसी तरह से आपने इसको पोर करना है। बस इसको अच्छी तरीके से टैप करेंगे। अगर आप ओवन में इस रेसिपी को बना रहे हैं तो 180 डिग्री सेल्सियस के ऊपर आप 10 से 15 मिनट के लिए इसको अच्छे से प्री हीट कर लीजिएगा और 180 डिग्री सेल्सियस के ऊपर 45 से 50 मिनट के लिए इसको बेक कर लीजिएगा। तो मैंने cake को बेक कर लिया है 180 डिग्री सेल्सियस के ऊपर 45 से 50 मिनट के लिए और ये बिल्कुल परफेक्ट हमारा cake बन के तैयार हुआ है। मैंने इसको टूथपिक की मदद से भी चेक कर लिया था। इसको हम रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लेंगे। तो मैंने इसको छन्नी की मदद से कवर कर दिया था और इसको मैंने कम्प्लीटली ठंडा कर लिया है रूम टेम्परेचर के ऊपर और अब हम इसको डीमोल्ड कर लेंगे। तो cake के किनारों को साइडों से हल्का सा लूज़ करेंगे नाइफ़ की मदद से और इसको हम डीमोल्ड कर लेंगे। तो एक प्लेट रखेंगे और प्लेट की मदद से इसको फ्लिप करेंगे और ये बासानी से निकल आएगा। तो बासानी आप बगैर पार्चमेंट पेपर के, बगैर बटर के ये cake बना सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा लजीज बनता है। अगर आपके घर में भी किसी ने आना हो हाई टी पे, दावत पे, तो इस रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। तो ये देखें हमारे cake का लुक, बहुत ही बेहतरीन ये cake बनाता। ट्राई करने के बाद इसका फीडबैक लाजमी शेयर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो उसको थम्स अप देना मत भूलिएगा। मज़ीद रेसिपीज़ जानने के लिए चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। तो लीजिए हमारा सॉफ्ट स्पंजी ज़बरदस्त सा cake बनके तैयार है। तो इस रेसिपी को आप आंख बंद कीजिए और ट्राई कर लीजिए। और मज़ीद रेसिपीज़ जानने के लिए मेरे इस चैनल को ज़रूर से कर लीजिए सब्सक्राइब। फिर मुलाकात होगी एक और नई रेसिपी वीडियो के साथ। जब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।